बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel students media में। मैं हूं राज, आप देख रहे हैं StudentsMedia youtube channel. वैसे छात्र छात्राएं जो बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से b.ed करना चाहते हैं, उनके बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि बिहार की कोई भी यूनिवर्सिटी यदि b.Ed करवाती है और हमें b.Ed करना है तो हम कौन से सब्जेक्ट से b.Ed कर सकते हैं, क्या हमारा जो ऑनर्स सब्जेक्ट होता है उसी से b.Ed कर पाएंगे या कोई और सब्जेक्ट हम चूज कर सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस अपलोडेड है, लेकिन आ, हमने देखा काफ़ी यूपी के बारे में आ, बहुत सारे वीडियोस हैं आपको राजस्थान, चंडीगढ़ के बारे में, लेकिन बिहार के बारे में, बिहार की तमाम यूनिवर्सिटीज जो b.Ed करवाती हैं उस पर कोई ऐसी वीडियो नहीं है जिसको देख करके हम पूरा सेटिस्फाइड हो जाए कि हमें बिहार की किसी भी यूनिवर्सिटी से b.Ed करना हो तो क्या-क्या कंडीशंस हमें फॉलो करने पड़ेंगे। ज़्यादातर मामले सब्जेक्ट्स के मामले में कि कौन-कौन सब्जेक्ट से b.Ed करवाई जाती है और हम कौन सब्जेक्ट से b.Ed कर सकते हैं। तो इस वीडियो में थोड़ा लंबा होगा, लेकिन हम पूरी तरीके से आपको बता पाएंगे कि आप बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से आप b.Ed करना चाहते हैं तो कौन से सब्जेक्ट से आप b.Ed कर सकते हैं और वो सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में उसका क्या रोल हो सकता है, हम आपको हर चीज इसमें क्लियर करेंगे। और कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो कि आपका ऑनर्स होगा लेकिन उससे b.Ed नहीं करवाई जाती है, तो यदि ऑनर्स से आपका b.Ed नहीं हो पाया तो फिर आप कौन सब्जेक्ट से b.Ed करेंगे। साइंस में भी कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिससे कि आप देख पा रहे हैं पर्टिकुलर इस सब्जेक्ट से b.Ed नहीं कराई जाती, लेकिन हाँ इस सब्जेक्ट से आपने ऑनर्स किया है तो b.Ed आप कर पाएंगे, लेकिन हाँ आपको b.Ed में सब्जेक्ट के नाम चेंज हो जाएंगे। आप देख पा रहे हैं ये 16 सब्जेक्ट 16 पेपर के नाम मैंने यहाँ पर लिखे हैं, जो कि पटना यूनिवर्सिटी, बिहार यूनिवर्सिटी की जो ऑफिशियल b.Ed के सिलेबस के जानकारी जो दी गई है 150 से 200 पन्ने में बहुत डिटेल में, लेकिन उनमें से मैंने सिर्फ ये 16 पेपर 16 सब्जेक्ट इसलिए निकाले हैं ताकि मैं आपको समझा पाऊं कि कौन-कौन सब्जेक्ट से b.Ed होते हैं। इसमें आप देखेंगे तो आपको इसमें 3 सब्जेक्ट के नाम जो है आपको लगभग एक ये और एक ये, एक ये, ये तो खैर आप जानते हो कंप्यूटर साइंस, इसमें बायोलॉजिकल साइंस, फिजिकल साइंस और सिविक्स, ये आपको लग रहा होगा कि ये 3 नए सब्जेक्ट है, तो इन 3 सब्जेक्ट से कौन स्टूडेंट b.Ed करते हैं और करेंगे, हम इसमें बात करेंगे। आप देख पा रहे हैं, यदि आपका पहले ये समझ लीजिए कि आपका जो ऑनर्स होता है आपके स्नातक में, आपको उसी से b.Ed करना होता है। और एक सवाल मैं आपको और बता दूं एक चीज कि यदि आप यूपी के स्टूडेंट हैं और आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो हो सकता है कि यूपी का सिस्टम b.Ed का अलग होगा, सब्जेक्ट चुनाव में राजस्थान का अलग होगा, चंडीगढ़ का अलग होगा, क्योंकि हमने बहुत सारी वीडियोस देखी है जहां पर कहा जा रहा था कि यूपी में जो है कि आपको एक प्राइमरी सब्जेक्ट, एक सेकेंडरी सब्जेक्ट आपको लेना पड़ता है। सेकेंडरी सब्जेक्ट में आप चाहे तो लैंग्वेज भी ले सकते हैं, क्योंकि वो b.Ed यूपी के बारे में बताई जा रही थी। लेकिन बिहार में ऐसा नहीं है, बिहार में आपका teaching पेपर एक ही होता है, बाकी जो सब्जेक्ट्स होते हैं बाकी सब कॉमन होते हैं। हाँ, आप सेकेंड ईयर में जाते हैं तो एक आध सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो ऑप्शनल होते हैं, अपने इच्छा अनुसार चूज कर सकते हैं, लेकिन अब मोटा मोटी यही रहता है कि सिर्फ आपका ऑनर्स जो होता है वही आपका मेन रोल होता है बिहार में तमाम यूनिवर्सिटीज में b.Ed करने में, बाकी सब जो होता है लगभग बाकी सब कॉमन ही रहता है। तो यहाँ पर दो का झंझट नहीं है, यहाँ पर सिर्फ एक ही का झंझट है। तो आप देख पा रहे हैं यदि आपका honours English, Hindi, Sanskrit, Urdu, Arabic, Persian, ये छह जो है लैंग्वेज सब्जेक्ट है और इस छह लैंग्वेज सब्जेक्ट से b.Ed करवाई जाती है। तो यदि आप इस छह लैंग्वेज सब्जेक्ट में से कोई भी आपका ऑनर्स है तो आप अपने ऑनर्स सब्जेक्ट से b.Ed कर सकते हैं। हम सिर्फ लैंग्वेज सब्जेक्ट की बात करें। उसके बाद से यदि हम आर्ट्स में जाए तो आप देख पा रही है हिस्ट्री है, और ये जो सिविक्स है ये आपका है नागरिक शास्त्र। आपने पढ़ा होगा पॉलिटिकल साइंस, राजनीतिक शास्त्र, उसी का एक ये रूप है नागरिक शास्त्र। राजनीतिक शास्त्र में हम राजनीति के बारे में पढ़ते हैं, किसी भी देश के institution, constituency, political party, governmental system किस तरीके से काम करती है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। लेकिन जैसे हम सिविक्स में आ जाते हैं तो सिविक्स में ज्यादातर ये जोर दिया जाता है कि आप किसी भी देश का एक अच्छा नागरिक, सर्वोच्च नागरिक, एक बेहतर जो है कि आप सिटीजन आप किस तरीके से बन सकते हैं, वो चीजें पढ़ाई जाती है। तो मोटा मोटी कि यदि आप पॉलिटिकल साइंस से आपको ऑनर्स है तो आप b.Ed करेंगे, लेकिन हाँ आपका वो सिविक्स सब्जेक्ट आपका b.Ed में वह सिविक्स नाम हो जाएगा। वही आप देख पा रहे हैं ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स है, होम साइंस है, आप देख पा रहे हैं ये आर्ट्स के हुए, आर्ट्स के तो खैर ये पूरा आर्ट्स का ही है, लेकिन इसमें हम देखें तो ये हम निकाल लेते हैं तो ये चार आपका हुआ जो कि लैंग्वेज छुड़ा करके और सब्जेक्ट आर्ट्स के है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे। यदि ये आपका इसमें से कोई भी ऑनर्स है तो आप अपने ऑनर्स सब्जेक्ट से b.Ed कर सकते हैं, समझते जाइएगा। अब देखिए कॉमर्स की बात करते हैं तो कॉमर्स से भी b.Ed होता है। यदि आपने कॉमर्स से बीकॉम किया है तो या तो आप कॉमर्स से कर सकते हैं या इकोनॉमिक्स से आप b.Ed कर सकते हैं, क्योंकि इकोनॉमिक्स आपको कॉमर्स में रहता है, तो कॉमर्स वाले के लिए कॉमर्स ज्यादा झंझट नहीं है। अब एक आप देखिएगा फिजिकल साइंस, एक बायोलॉजिकल साइंस, तो इस दोनों को अभी हम यहां पर आके समझेंगे, यहां पर कि ये दोनों क्यों है। फिलहाल आप यहाँ पर देख लीजिए कि यदि आपका मैथ ऑनर्स है तो आप मैथ से आप b.Ed करेंगे, कंप्यूटर साइंस से आपने ऑनर्स किया है तो कंप्यूटर साइंस से करेंगे। ध्यान रहे ऑनर्स से ही आपको b.Ed करना होता है, ऑनर्स से b.Ed का तालमेल नहीं बैठ पाता है तब जाकर के आपको सब्सिडरी लेना होता है, जैसे कि आप देख पा रहे psychology, philosophy, sociology, A I H and C, ये चार ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिससे b.Ed नहीं होता है। बहुत सारे सब्जेक्ट्स और भी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, आपका म्यूजिक है, उससे b.Ed आपका नहीं होता है। जब आपके ऑनर्स सब्जेक्ट से b.Ed नहीं होता है तब आपको ये दिया जाता है अपॉर्चुनिटी कि आप अपने सब्सिडरी सब्जेक्ट से b.Ed करें।
इसलिए कहा जाता है कि यदि आप आर्ट्स से बीए में किसी का एडमिशन करवाते हैं तो बहुत सोच समझ के आप सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन दीजिएगा, क्योंकि ज़्यादातर मामलों में ये माना जाता है कि ये हिस्ट्री आपका सिविक्स यानी पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, ये जो चार है, ये चार आपको आर्ट्स का मेन सब्जेक्ट माना जाता है। तो यदि आप किसी का भी एडमिशन करवाते हैं, यदि आप लैंग्वेज में कोई भी आप ऑनर्स दिलवाते हैं या इसमें से ऑनर्स दिलवाते हैं, तो history, political science, geography, economics, देखिए मैं बार बार इसको पॉलिटिकल साइंस कर रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो कि सिविक्स और पॉलिटिकल साइंस दोनों आ, आ, मिलता जुलता है, लेकिन बस कुछ मामलों में अलग है। आप चाहें तो इसके बारे में डिटेल वीडियो देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस और सिविक्स में क्या अंतर है, बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएगी। तो मोटा मोटी मान के चलिए ना कि ये चार मेजर सब्जेक्ट है, तो कोई भी ऑनर्स किसी को दिलवाते हैं, आप बीए में एडमिशन करवाते हैं, तो इसमें से जो है कि कोई ना कोई एक सब्सिडी जरूर रखिएगा, ये बहुत काम आता है। या आप इसमें से कोई ऑनर्स लेते हैं तो फिर बात खत्म। तो यहाँ पर देख लीजिए कि यदि आपका सब्जेक्ट ये चारों में से कोई है, म्यूजिक है या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, तो इस सबसे b.Ed नहीं होता है। इस कंडीशन में जाकर के आपको अपने सब्सिडरी सब्जेक्ट से जो कि वह आपको b.Ed करना पड़ता है। तो सब्सिडरी सब्जेक्ट से b.Ed करने का मौका तभी दिया जाता है आपके संबंधित कॉलेज जहां पर आपका एडमिशन होता है वहां पर, जब आपका ऑनर्स एज teaching subject में यह 16 पेपर में फिट नहीं बैठता है, इसमें से कोई आपका ऑनर्स नहीं होता है, इसमें से होता है और ये सब्सिडरी होता है इसमें से, तब आपको दिया जाता है कि उससे आप b.Ed कर लीजिए जब यहाँ पर मैच नहीं कर पाता है तो। अच्छा, एक चीज मैं आपको और बता दूं कि यदि कोई भी सब्जेक्ट से आप b.Ed करते हैं तो आ, क्या क्या कितना नंबर का होता है। फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर दो साल का b.Ed होता है, आपको दो साल में लगभग दस पेपर फर्स्ट ईयर में होता है, दस पेपर सेकेंड ईयर में होता है। जब एडमिशन आप ले लेते हैं तब की हम बात करें, दस पेपर जो होता है वह दस मतलब कि सौ सौ नंबर का नहीं होता है, छह सौ पचास नंबर का आपका फर्स्ट ईयर में होता है, छह सौ पचास नंबर का सेकेंड ईयर में। ऐसा इसलिए क्योंकि जो दस पेपर होता है उसमें से तीन ही होता है सौ सौ नंबर वाला, बाकी सारे के सारे पचास नंबर वाला होता है। और आप सेकेंड ईयर में जाते हैं तो b.Ed में जो है कि आपको पढ़ाने के लिए भी भेजा जाता है आपको संबंधित कॉलेज के आसपास में, मध्य विद्यालय में या हाई स्कूल में, तो उसका भी नंबर आपको मिलता है, इंटरनल मार्क्स बहुत मिलता है। देखिए इसमें हम सिर्फ सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं, डीपली हम नहीं घुसते। आपको जानना है सिलेबस के बारे में कि b.Ed के जब हम एडमिशन ले लेते हैं b.Ed में तो फर्स्ट ईयर में कौन से कौन से सब्जेक्ट होते हैं हमारे ऑनर्स के अलावा जो एक्स्ट्रा होता है ना, मैंने कहा कि आपको दस पेपर पढ़ने होते हैं, और सेकेंड ईयर में कौन कौन से होते हैं, सिलेबस की पूरी वीडियो ऑलरेडी बन चुकी है, डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के सिलेबस का वीडियो आपको मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप जो एक बार उस वीडियो को देख लीजिएगा।
कोई भी सब्जेक्ट से आप b.Ed करते हैं तो वो कितने नंबर का होता है b.Ed First Year में? मात्र 40 नंबर का होता है। मान लीजिए यदि हम इंग्लिश से हम b.Ed कर रहे हैं तो हमको फर्स्ट ईयर में मात्र 40 नंबर ही पढ़ना है, ठीक। 50 नंबर का तो है, होता है, लेकिन 10 नंबर का जो होता है आपको 10 नंबर असाइनमेंट लिख के जमा करना होता है, लेकिन एग्जाम 40 नंबर का ही यूनिवर्सिटी, संबंधित यूनिवर्सिटी जो कि वो लेती है 40 नंबर का, किसी भी सब्जेक्ट से आप करें तो। आ, उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए ये चार तो हो गए। अब हम आते हैं साइंस में। साइंस में मोटा मोटी बिहार के जो यूनिवर्सिटीज है उसमें कौन कौन सब्जेक्ट से छात्र छात्राएं ऑनर्स करते हैं, तो मेनली ये पांच ही पेपर होता है, mathematics, physics, chemistry, botany, zoology, ये होता है ना। तो मैथ से तो b.Ed होता है, आप देख पा रहे हैं ये लिस्टेड है 15 नंबर पर, लेकिन फिजिक्स, केमिस्ट्री, बोटनी, जूलॉजी ये भी छात्र b.Ed करते हैं। लेकिन जैसे कि कोई छात्र हिस्ट्री से b.Ed कर रहा है तो teaching सब्जेक्ट जो है उसका हिस्ट्री ही रह जाएगा, लेकिन कोई छात्र फिजिक्स ऑनर्स करके आया है या केमिस्ट्री ऑनर्स करके आया है और उसको b.Ed करना है तो उनको सब्जेक्ट लेना होगा फिजिकल साइंस, ठीक। फिजिक्स या केमिस्ट्री ऑनर्स वाले छात्र जब b.Ed करने जाते हैं तो उनको फिजिकल साइंस या फिजिकल एजुकेशन से, फिजिकल साइंस के अलावा एक जोड़ लीजिएगा फिजिकल एजुकेशन से b.Ed करना होता है। तो यदि आपका फिजिक्स ऑनर्स है या केमिस्ट्री ऑनर्स है तो आप फिजिकल साइंस या फिजिकल एजुकेशन से b.Ed करेंगे। अब यहाँ पर आ जाते हैं कि यदि आपका बोटनी ऑनर्स है या जूलॉजी ऑनर्स है और आप b.Ed करना चाहते हैं तो b.Ed में आपका इसके बदले कौन सब्जेक्ट होगा, तो ये बायोलॉजिकल साइंस, दोनों सब्जेक्ट इसी में निहित है, क्योंकि आप जानते हैं कि ट्वेल्थ में बायोलॉजी होता है और ये जब जाता है आपको ग्रेजुएशन में तो फिर बायोलॉजी दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, बोटनी और जूलॉजी। तो बायोलॉजिकल साइंस में ये दोनों इंक्लूड है। और एक चीज, जब आप इससे जो है कि आप b.Ed करते हैं तो ऐसा नहीं कि आपको हिस्ट्री पढ़ना है या आपको जूलॉजी पढ़ना है, बोटनी पढ़ना है, उर्दू पढ़ना है, अंग्रेजी पढ़ना है, नहीं। क्योंकि आप एक टीचर ट्रेनिंग कोर्स कर रहे हैं तो आपको ये पढ़ना है कि यदि हम हिस्ट्री से b.Ed कर रहे हैं तो हम b.Ed करके जब किसी स्कूल में हमारी बहाली होगी तो वहां पर हम हिस्ट्री किस तरीके से पढ़ाएंगे छात्रों को, अंग्रेजी किस तरीके से पढ़ाएंगे, संस्कृत किस तरीके से पढ़ाएंगे। तो आपको ये पढ़ना होता है b.Ed में, जैसे भी सब्जेक्ट से आप करते हैं तो, कि हमें क्लास में जाना है तो हम इस सब्जेक्ट को किस तरीके से पढ़ाएंगे, वह तरीका क्या हो सकता है पढ़ाने का, तो मेथड ऑफ teaching, पढ़ाने का तरीका हम पढ़ते हैं b.Ed में। इसलिए इन सब्जेक्ट्स का नाम जो है आपको b.Ed में आ, जो ऑनर्स हम कहते हैं ना आपको स्नातक में, वहां पर ऑनर्स नहीं कहा जाता है, वहां पर teaching सब्जेक्ट या मेथड पेपर कहा जाता है। teaching सब्जेक्ट या मेथड पेपर, और या आप जब फॉर्म भरेंगे तो सेवन ए फर्स्ट ईयर में रहेगा, सेवन बी सेकेंड ईयर में रहेगा, मतलब कि आप देख पा रहे हैं ए बी। तो क्या तरीके से इसको हम जान सकते हैं, एक तो हमारा teaching सब्जेक्ट हो जाएगा, या पैरागोजी सब्जेक्ट भी कहा जाता है। Teaching subject, pedagogy subject, method paper seven A या सेवन बी की बात आए तो समझिएगा कि बस एक ही सब्जेक्ट की बात हो रही है, जो हमारा ऑनर्स है जिसे हम b.Ed कर रहे हैं, उसी को चार नामों से जाना जाता है, मैंने आपको बता दिया है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं साइंस में क्या हुआ, कॉमर्स में क्या हुआ और आर्ट्स में क्या हुआ। और एक ये भी आता है कि यदि आपने बीटेक किया है, बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी या बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, तो भी आप b.Ed कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन रखी जाती है कि आपको इन कोर्स को करने में आपके सिलेबस में जो है कि आपका मैथ रहा हो, उसके साथ ही आपका फिजिक्स रहा हो, और तब जाकर के इस दो सब्जेक्ट को फॉलो करने के साथ साथ आपने बीई या बीटेक किया हो, तब आप एलिजिबल होते हैं b.Ed करने में। तो यही सब्जेक्ट का चुनाव होता है। इसलिए मैं कहता हूं कि यदि आपको इन फ्यूचर b.Ed करना है तो पहले ही जब स्नातक में एडमिशन लेते हैं तो उस वक्त आपको डिसाइड कर लेना है कि हमारा ऑनर्स कौन सा होना चाहिए जिससे कि हम b.Ed करें तो बहुत जल्दी हमें उस सब्जेक्ट में वैकेंसी आए तो जल्दी उसमें हम बहाली बहाल हम हो जाए। देखिए, और हम बात करें कि अपॉर्चुनिटी सबसे ज्यादा किस में होती है, तो चूंकि teaching सब्जेक्ट में लैंग्वेज सब्जेक्ट से कोई ऑनर्स जल्दी करना चाहता नहीं है, इसमें वैकेंसी आती है तो ठीक ठाक आती है। मान लीजिए कि आप वन टू फाइव के लिए ही आप बहाली हुए, तो इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत, उर्दू, अरबिक, पर्सियन पहले क्लास से पढ़ना पड़ता है ना, क्योंकि ये तो भाषा है। और वहीं यदि हम होम साइंस से करेंगे, इकोनॉमिक्स से करेंगे, ज्योग्राफी से करेंगे, तो पहले दूसरी क्लास में तो इसका नामो निशान नहीं होता है। सिक्स टू एट में जाते हैं तो सोशल साइंस टेंथ तक सोशल साइंस में गिनती होती है, उसके बाद फिर हम जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तब ये ब्रांचेस अलग अलग होती जाती है। तो अपॉर्चुनिटी ज्यादा हमें यहाँ दिखती है, यहाँ। और ये दो अरबिक और पर्सियन ऑनर्स वही स्टूडेंट करते हैं मेरे हिसाब से जो उर्दू लाइन से, वस्तानिया, फुकानिया, मौलवी और आलिम। आलिम यदि वो अरबिक या पर्सियन से किए हुए होते हैं तो वो b.Ed करने के लिए एलिजिबल होते हैं। तो ये हुआ कि सब्जेक्ट का आपको चुनाव कैसे करना है। इसके बाद कौन कौन से सब्जेक्ट फर्स्ट ईयर में हो सकते हैं, सेकेंड ईयर में हो सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप जा करके देख लीजिएगा। और ऐसा नहीं है कि आप यदि हिस्ट्री से आप b.Ed करते हैं, सिविक्स से, पॉलिटिकल साइंस या ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, तो आप वन टू फाइव में नहीं पढ़ा सकते, ऐसा नहीं है। देखिए वन टू फाइव में पढ़ाने के लिए कि है आपको जब जाते हैं पढ़ाने तो कोई भी क्लास को पढ़ाने के लिए भेज दिया जाता है, कोई भी सब्जेक्ट से आप b.Ed किए हो, नो मैटर, बस वन टू फाइव में आप जो प्रिंसिपल सर कहेंगे आपको वो पढ़ाना होगा, आप पढ़ा सकते हैं, दिक्कत नहीं है। आप सिक्स टू एट में जाएंगे तो आप सोशल साइंस पढ़ाएंगे, आप कॉमर्स वाले हैं तो आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाने के लिए दे दिया जाएगा या मैथ पढ़ाने के लिए दे दिया जाएगा, तो दिक्कत कहीं नहीं है। बस हम एक कंपेरिजन यदि हम करें कि चांसेस कहाँ अधिक बनते हैं, कहाँ कम, उससे थोड़ा कम, तो यही है कि आप लैंग्वेज से यदि किसी को b.Ed करवाते हैं तो इसकी अपॉर्चुनिटी ज्यादा होती है। फिर हम आते हैं आपको आर्ट्स में, साइंस में, फिर हम आप देख पा रहे हैं कॉमर्स में। साइंस में भी वैसी है ना कि सोशल साइंस एक पार्ट हो गया, एक आपका साइंस हो गया, या है कि आप वन टू फाइव में जाते हैं तो आप ईवीएस भी पढ़ा सकते हैं। तो मोटा मोटी सभी अपने जगह पर ठीक है, लेकिन हर चीज़ में तो थोड़ा उतार चढ़ाव होता है ना। तो वही मैंने आपको बताया, तो लगभग चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। कुछ और सवाल डाउट्स यदि आपको दिख रहा है कमोबेश तो आप हमें comment में जरूर बताएं, फिर हम उस पर बातचीत करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस वीडियो को देखने के लिए।